Hello friends, welcome to my channel Home is cooking. तो दोस्तों, अगर आपको Rumali roti खाने का जी करता है ना, तो आप क्या करते हो, बाहर से मंगाते हो ना। पर आज मैं आसान तरीके से आपको घर में बनाना सिखाऊंगी किस तरह से हम soft soft Rumali roti आसान तरीके से घर में बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए अब हम लेंगे डेढ़ कप मैदा। डेढ़ कप मैदा के साथ मैं यहाँ पर लूँगी हाफ कप आटा और इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून शुगर, एक टेबलस्पून ऑयल और इसे हम पहले हल्के हाथों से ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे गुनगुना दूध। दूध हमारा थोड़ा सा ही गर्म है और इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालकर इसे अच्छे से गूंथ लेते हैं। इसे हमें बहुत अच्छे से गूंथना होगा जैसे कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी है ना दोस्तों, please like, share and subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। अब हम सारे डो को प्लेटफॉर्म के ऊपर रख लेते हैं। इसे क्या होगा ना, हमें गूंथने में बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। हम एक फिंगर को डो के उस तरफ रखेंगे और उसके बाद इसे स्ट्रेच करते रहेंगे। हम इसे जितना स्ट्रेच करेंगे ना, ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा जब हम इसे अच्छे से बेलेंगे, क्योंकि हमें इसे बहुत पतला बेलना होता है, इसीलिए फटने का चांसेस रहते हैं। अगर आप इसे अच्छे से गूंदेंगे ना, ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा। अब आप देख सकते हो हमारा डो रेडी हो चुका है। दस मिनट के बाद ये अच्छे से सॉफ्ट बन चुका है। अब हम इसे गीले कपड़े के साथ इसे ढक लेते हैं तीन से चार घंटे के लिए। अगर आपको इंस्टेंट बनाकर खाना होगा ना, तो मैं आपको एक टिप्स देती हूँ, आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल देना तो ये सॉफ्ट बनेगा। नहीं तो अगर आप इसे ऐसे भी खाना चाहोगे ना, तो आप इसे गूंथ कर तीन से चार घंटे के लिए ऐसे ही गीले कपड़े के साथ छोड़ देना। तीन से चार घंटे बाद तो चलते हैं इसी का हालत देखने के लिए। अब आप देख सकते हो हमारा मैदा का हालत कितना अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। अब हम इसका स्मॉल स्मॉल डो बना लेते हैं। उसके बाद हम एक डो लेंगे और इसे हम बेलने के लिए चलते हैं। ऊपर की तरफ थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे। उसके बाद हम बेलन की मदद से इसे अच्छे से बेल देते हैं। हमें ये बिल्कुल पेपर जैसा पतला चाहिए। हमने जो अच्छे से गूंथ कर आटा को रखे थे ना, इसी वजह से हम जितने भी पतला इसे बेलेंगे ना, ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा।
अब हम इसे अच्छे से और बेल लेते हैं, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा पतला बने। आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से पतला बन चुका है। अब हम लेंगे एक बोल। बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो टेबल स्पून नमक और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिला देते हैं। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, जिसमें हम खाना बनाते हैं ना, वही वाला कढ़ाई है ये। अब हम गैस के ऊपर इसे उल्टा करके इसे रख लेंगे और गैस का फ्लेम को कर लेंगे हाई। जो हमने नमक वाला पानी रेडी करके रखे थे ना, पहले इस नमक वाले पानी का छिटका मारेंगे इसमें। उसके बाद ही हम रोटियों को कुछ इस तरह से इसमें रख लेते हैं। तीस से चालीस सेकेंड बाद ही अपने आप ही कढ़ाई से अलग हो जाएगा। उसके बाद हम इसे पलट देते हैं। आप एक कपड़े की मदद से इसे अच्छे से सेक सकते हो। इसे क्या होगा ना, जिस जगह भी कच्चा रह जाएगा ना, वो अच्छे से सेक जाएगा। अब हम इसे अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं। आप इसी तरीके से Rumali roti अच्छे से अपने घर में बनाकर इसका टेस्ट ले सकते हो। मैं और एक बनाकर आपको दिखाती हूँ। पहले हम कढ़ाई में मारेंगे नमक वाला पानी का छिटका। रोटी को मैं जिस तरह से होल्ड करके डाल रही हूँ ना, उसी तरह से आप होल्ड करके डालना तो बिल्कुल भी नहीं फटेगा और बहुत अच्छे से कढ़ाई के ऊपर स्प्रेड हो जाएगा। तीस से चालीस सेकेंड बाद इसे अच्छे से पलट देते हैं। उसके बाद ये अच्छे से सेक लेंगे। आप देख सकते हो हमारा रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है, रेडी हो चुका है। इस तरह से आप Rumali roti अपने घर में बनाकर इसका मज़ा ले सकते हो। अगर आपको कभी भी मन करे ना Rumali roti बनाकर खाने के लिए, आप इस तरह से अपने घर में बना सकते हो। बहुत आसान रेसिपी है, कुछ भी नहीं करना पड़ता है। सिंपली आटा गूंथना है, इसे रेस्ट पे छोड़ना है। उसके बाद इस तरह से फैलकर इसमें छिटका मारकर इस तरह से रोटियों को रख लेना है। अब आपका गर्मा गर्म शादी वाला Rumali roti बिल्कुल रेडी है आपके थाली में परोसने के लिए। तो चलते हैं सर्व करने के लिए इसे। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी ना, कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर कमेंट करना। Rumali roti के साथ मैं यहाँ पर पनीर की सब्ज़ी ले रही हूँ। इसे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था ये। मैं बहुत जल्दी मेरे चैनल पे इसका रेसिपी अपलोड कर दूँगी। Rumali roti बिल्कुल रेडी है सर्व होने के लिए। अब आप इसे गर्मा गर्म एंजॉय करें। Thanks for watching.